आज तक एक रुपे के भरष्टा चार में भी कोई मी आमादमी पार्टी का नेता शामिल नहीं हुआ है आमादमी पार्टी इमानदार थी, इमानदार है और इमानदार रहेगी और मुझे आज भी इस बात पे पूरा भरोसा है कि आम आदमी पार्टी पे कितने केसिस होते रहें लेकिन आखिर कर एक भी पैसे के ब्रश्टाचार का सुबूत सामने नहीं आएगा क्योंकि ना आम आदमी पार्टी ने कभी ब्रश्टाचार किया है ना कभी ब्रश्टाचा लेकिन कई ना कई लग रहा है उसी आधाच बेल रिजेक्ट हुआ है। अब तो आज भी वही है क्योंकि ED के अपने आरोपों में भी मनीश से सोधिया के पास कोई भी पैसा पहुचते हुए वो नहीं दिखा रही है। चाहे कितने भी आरोप, ED, CBI, दिल्ली पुलिस लगा ले कोई भी सबूत साबित नहीं होगा क्योंकि आम आदमी पार्टी ने ना आज तक एक रुपे का भष्टाचार किया है ना करेगी। लेकिन अदिखिये ये जो पूरा मानुदा है इसमें आप पर आरूप लग रहे हैं बीजेपी के जो सांसद हैं वरिष लेता हैं तो ये कह रहे हैं कि अब आपके शूष प्रियानी के वोटना को भी क्यों रिशावर रहे हैं कि उनकी विजेज जाने की पार्दू चाहती है कि कोई उनके भरष्टाचार को उजागर ना करे भारतिय जनता पार्टी ये चाहती है कि वो पिछले दरवाजों से चुनाव जीते क्योंकि वो ED और CBI का प्रयोग करते हुए अपने सभी विपक्षियों को खतम करते हैं आज अगर आप देखिये चाहे आम आदम पार्टी हो चाहे TMC हो चाहे Congress हो चाहे DMK हो जो कोई भी पार्टी भारतिय जनता पार्टी के विरोध में खड़ी है उनके खिलाफ पूरे सरकारी तंत्र का उपर से नीचे तक प्रयोग किया जा रहा है ये पूरा देश देख रहा है कि किस तरह से agencies का इस्तमाल करके सभी व भारतिय जनता पार्टी के नेता ही आरोप लगा रहे हैं ये ऐसी ही बात मिनाक्षी लेखी जी ने संसद में कही थी जब संसद में दिली सर्विसेज बिल पर बहस चल रही थी और विपक्ष के किसी नेता ने सवाल उठाया था तो उन्होंने तो सदन महीं बोल दिया था कि अब आपकी एडी में अरेस्ट होने की बारी है अब आपकी जेल जाने की बारी है ये भारतिय जनता पार्टी के सत्ता का अहंकार है